तो कोलकाता में पार्थ चटर्जी की करीबी अर्पिता मुखर्जी के घर बरामद नोट को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। जिस पैकेट से रुपए मिले हैं उन पर उच्च शिक्षा विभाग पश्चिम बंगाल सरकार लिखा है। अब इस नए खुलासे के बाद ममता सरकार की और मुश्किलें बढ़ेंगी। सवाल ये उठेगा कि बरामद रकम से पश्चिम बंगाल के उच्च शिक्षा विभाग का क्या कनेक्शन है। आज गिरफ्तार पार्थ चटर्जी पश्चिम बंगाल के शिक्षा मंत्री रह चुके हैं और उनके शिक्षा मंत्री रहते ही राज्य में एसएससी घोटाला हुआ था। उम्मीद की जा रही है कि ईडी के सामने पार्थ चटर्जी की पूछताछ के बाद इन सवालों से राज उठ जाएगा, यानी जो पर्दा है वो उठ जाएगा कि आखिर ये घोटाला कैसे हुआ, कितने और घोटाले इस घोटाले से जुड़े हुए हैं, ये 21 करोड़ की रकम अर्पिता मुखर्जी के घर पर कैसे आई, ये वो तमाम सवाल हैं जिन पर ईडी जांच कर रही है। आपको बता दें कि पार्थ चटर्जी जो फिलहाल उद्योग मंत्री हैं, इससे पहले शिक्षा मंत्री रह चुके हैं, काफी करीबी ममता बनर्जी के माने जाते हैं। नंबर दो की उनकी हैसियत है टीएमसी सरकार में, पश्चिम बंगाल सरकार में। उनकी करीबी हैं अर्पिता मुखर्जी, जिनके घर से 21 करोड़ का कैश बरामद हुआ है। अब ये जो जांच है ईडी की वो चल रही है, ईडी पूछताछ कर रही है कि आखिर ये इतने सारे पैसे कहां से आए। इस पैकेट के नोटों पर जो पश्चिम बंगाल सरकार लिखा हुआ है, उच्च शिक्षा विभाग पश्चिम बंगाल जो लिखा हुआ है, आखिर ये क्यों लिखा हुआ है, ये कैसे सरकारी जो एनवलप थे वो अर्पिता मुखर्जी के घर पहुंच गए, इन तमाम पहलुओं पर अब ईडी जांच कर रही है। मनीष भट्टाचार्य हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ गए हमारे साथ। मनीष, अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर ये जो उच्च शिक्षा विभाग की एनवेलप है पश्चिम बंगाल सरकार के, ये अर्पिता मुखर्जी के घर कैसे पहुंच गए? मुश्किलें बढ़ेंगी अब टीएमसी सरकार की।
देखिए बिल्कुल, ये बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि ये जो कैश मिल रहा है, जो आप विजुअल्स में देख रहे हैं, ये अर्पिता के घर पे मिला है। इनवेलप पे बाकायदा पश्चिम बंगाल सरकार का जो मार्क है वो दिख रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो ईडी ने लगभग तेरह ठिकानों पर कार्रवाई की थी, उन तेरह ठिकानों में सबसे पहले जो कार्रवाई थी वो पश्चिम बंगाल के पश्चिम मिदनापुर के पिंगला क्षेत्र में हुई थी। ये भी जो जिनके यहाँ कार्रवाई हुई है वो पार्थ के रिलेटिव हैं, उनका नाम का खुलासा नहीं हुआ है। उसके बाद कैश अर्पिता के घर पे मिला हुआ मिला है। अब जो ईडी ने तैयारी की है वो ये है कि पार्थ को ईडी के ऑफिस में बैठाया जाए और अर्पिता को हिरासत में ले रखा है। अर्पिता और पार्थ दोनों को सामने बैठा के पूछताछ की जाएगी। दूसरी बात मैं बताऊं कि अर्पिता के पास से 20 मोबाइल मिले हैं। उस मोबाइल का हालांकि क्या लेन देन का कोई जिक्र है, कोई ट्रांजैक्शन का उसमें कोई जिक्र है या इस पैसे से कोई लेन देन है, इस बात पे भी हालांकि ईडी ने कोई खुलासा नहीं किया है, इसकी जांच की जा रही है। तीसरी कड़ी अभी फिलहाल ईडी ने पकड़ी है मोनालिसा दास को। ये भी पार्थ चटर्जी की बहुत खास मानी जाती है और इनका भी एक इसमें रोल माना जा रहा है। इनके जो दस फ्लैट्स हैं, जो बेनामी संपत्ति है, उसके बारे में पता लगाया जा रहा है, उस संपत्ति का जुड़ाव किससे है।
और साथ ही साथ माणिक भट्टाचार्य और जो इस बोर्ड के जो पूर्व अध्यक्ष हैं और जो कुछ कर्मचारी हैं उनसे लगातार पूछताछ की जा रही है। तो कुल मिला के माना जा रहा है कि कड़ी दर कड़ी मिलाते हुए कई बड़े नाम सामने आ सकते हैं और शुरुआत से ये पता लग रहा है कि यानी नीचे से लेके शीर्ष तक के ये पैसा फ्लोट किया जा रहा था।
जी
क्या कोई एक बड़ा मास्टरमाइंड है, कोई बड़ा चेहरा है, किसको पैसा दिया जा रहा था, ये तमाम सवाल पार्थ से पूछे जाने और जब खुलासा होगा तो कई बड़े ऐसे नाम टीएमसी के या अन्य कहीं के।
बिल्कुल, ये जो पूरी चेन है इसका खुलासा होना बहुत जरूरी है और ईडी अब इसी दिशा में काम भी कर रही है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।